हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे ऑनलाइन ONO Study के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे इस प्लेटफॉर्म पर अलग-अलग एग्ज़ाम के लिए अलग-अलग एग्ज़ाम के पैटर्न और उनके सिलेबस पर डिस्कशन किया जा रहा है, जिसके माध्यम से हम ये आप सभी को ये बताना, मतलब आप सब, हम ये चाहते हैं कि जितने भी स्टूडेंट हैं एग्ज़ाम की, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उन तक सिलेबस पूरा पहुंच सके, उन्हें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, उन्हें इस बात की जानकारी हो सके। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए कि हमें उसका सिलेबस पता होना चाहिए। हम अगर हम किसी रास्ते पर जा, कहीं पे हमारा लक्ष्य है पहुंचने का, तो हमें किस रास्ते से जाना है ये हमें पता होना चाहिए पहले से ही। नहीं तो हम ऐसे तो किसी भी लक्ष्य पर, जैसे मुझे आ, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जाना है, मुझे यहाँ से, अगर मुझे यहाँ से यहाँ पर जाना है, ये मेरा गोल है, यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक मेरा गोल है, तो यहाँ से पहुँचने के कई रास्ते हो सकते हैं। एक रास्ता यहाँ से आता है, ऐसे होकर के ऐसे जा रहा है। तो अगर मैं ये रास्ता देखता हूँ तो ये रास्ता कितना लंबा हो जाएगा, यहाँ से कितना लेंदी हो जाएगा, सोच सकते हैं आप कितना, मतलब इसमें आपको परेशानियों, मतलब परेशानी क्या, यहाँ से आपको कितनी फालतू की मेहनत करनी पड़ेगी। जबकि ये रास्ता आप देख रहे हो सीधा सीधा है, एक सीधा रास्ता जिससे कि हम अपने लक्ष्य तक सीधे तौर पर और बिना किसी विचलित, बिना किसी मतलब डेविएशन के, बिना किसी रुकावट के हम अपने लक्ष्य तक पहुंच सकें। किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए सबसे पहले ज़रूरत होती है उसके सिलेबस की। सिलेबस ही उसका किसी भी एग्ज़ाम का निचोड़ हो, किसी भी एग्ज़ाम के बारे में अगर आपको जानना है ना, तो आप उसका सबसे पहले सिलेबस देखिए, चाहे वो UPSC का एग्ज़ाम हो, पीसीएस का एग्ज़ाम हो, या फिर वनडे एग्ज़ाम की हम बात करें, ssc, रेलवे, बैंक, तो आपको एक बार क्वेश्चन पलट के देखना चाहिए। एक बार आयोग जो देता है सिलेबस, उस सिलेबस के बारे में आपको जानना चाहिए कि वो आयोग क्या आपसे डिमांड कर रहा है, किस चीज़ की डिमांड कर रहा है। जब वो आप उसकी डिमांड को जान जाएंगे तो आप उसके सिलेबस को भी जान जाएंगे और आप उस परीक्षा को क्वालिफाई करने के लायक हो जाएंगे। यहाँ पर कोई भी फॉर्म भरते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, तो इस बार में मतलब लोग घबराने लगते हैं कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम अपने इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको हर एग्ज़ाम के, हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम हर एग्ज़ाम के सिलेबस को, सिलेबस पैटर्न को, उस परीक्षा को कौन आयोजित करता है, उसके माध्यम से हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। और इस इन परीक्षाओं के जो सिलेबस हैं उसमें पूछे जाने वाले टॉपिक को अलग-अलग इस प्लेटफॉर्म पर अलग-अलग टीचर के माध्यम से हम उन टॉपिक को कवर करने की भी कोशिश करेंगे, जिससे आपको इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से सिलेबस के साथ-साथ उस सब्जेक्ट का सिलेबस के साथ-साथ उसमें जो पूछे जाने वाले विषय हैं, पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, उनकी तैयारी कराई जा सके, जिससे आप सफलता के शीर्ष पर पहुंच सकें। दोस्तों, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Uttar Pradesh R O A R O exam की, उत्तर प्रदेश समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का एग्जाम। देखिए, ये एग्ज़ाम देखिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है। हालांकि ये अभी होने वाला है, लेकिन अब ये हर साल वैकेंसी आती है, ठीक है। तो हमें अगले साल के एग्ज़ाम के लिए हम इसको त-, हम मुझे आपको तैयार करना है ताकि आप अगले साल के एग्ज़ाम के लिए तैयार हो सके, आपको पता हो कि इसमें कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, कौन से नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। आपको सिलेबस और कोर्स अपना लेंदी नहीं करना है, जितना आपको जब बताया जाए, जो सिलेबस में पूछा गया है, जो आयोग के द्वारा दिया गया है नोटिफिकेशन में, वो आपको पढ़ना है। आयोग यही चाह रहा है कि हमने जो दिया आप वही जानिए, आप वही पढ़ करके आइए। आयोग की ने इसीलिए पहले से देखिए ना सिलेबस डिस्कस, सिलेबस में पूरा दे देता है, एक एक टॉपिक लिख देता है कि इन इन टॉपिक से पूछा जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हम आप डिस्कस करेंगे Uttar Pradesh R O A R O exam की, ठीक। अगर रणनीति, और इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट है कि रणनीति कैसी बनानी चाहिए। हम सिलेबस तो डिस्कस कर रहे हैं, सिलेबस डिस्कस करने के साथ हम रणनीति भी बनाएंगे और रणनीति बनाने के साथ साथ उसे इम्प्लीमेंटेशन भी करना होगा। तो सबसे पहले जैसे कि हर किसी भी योजना को चलाने के लिए अगर आपको चाहिए होता है, सबसे पहले आपको थॉट पता होना चाहिए, आपके विचार क्या हैं, आप क्या सोच रहे हो, उस अब जो सोच रहे हो उसे लागू कैसे करें, लागू करने के लिए रणनीति क्या होनी चाहिए, ठीक है। रणनीति बनाइए, लागू करिए और फिर उसके बाद सफलता की ओर अग्रसर होइए। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम यहाँ पर अपने सिलेबस की ओर बढ़ते हैं। Uttar Pradesh R O A R O exam, ठीक है, उत्तर प्रदेश समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, ठीक है दोस्तों। इसमें हम आपको रूबरू कराएंगे Uttar Pradesh R O A R O exam के पैटर्न के बारे में पूरी तरीके से। तो इस एग्जाम को आयोजित कौन करवाता है? तो इस एग्जाम को आयोजित कराने वाली संस्था है Uttar Pradesh public service commission, Uttar Pradesh Lok Sewa Aayog. इस परीक्षा को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित की जाती है, लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित किया जाता है दोस्तों। और इसमें जो पद का नाम है समीक्षा अधिकारी, जैसा कि आप देख रहे हैं आर ओ ए आर ओ, मतलब समीक्षा अधिकारी, review officer, assistant review officer की पोस्ट दी जाती है। और ये परीक्षा जो होती है दो चरणों में होती है। इसमें मतलब कि एक लिखित परीक्षा होती है, ठीक है दोस्तों, ये लिखित परीक्षा होती है, ये आपकी लिखित परीक्षा है। लिखित परीक्षा के साथ साथ इसमें दस्तावेजों का सत्यापन भी होता है पूरी परीक्षा होने के बाद, ठीक है। ये आपको मतलब यहाँ तक आपको पता हो गया होगा कि लोक सेवा आयोग कराता है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एक प्रतिष्ठित लोक सेवा आयोग है ये, और ये समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए है। और ये परीक्षा दो चरणों में आयोजित की जाती है दोस्तों, जिसमें से पहले चरण में 140 वस्तुनिष्ठ 140 प्रश्न होते हैं, ठीक है। देखिए 140 प्रश्न होते हैं यहाँ पर पहले चरण में, ठीक। परीक्षा का जो है उसके लिए दो घंटे दिए जाते हैं परीक्षा का पहला चरण। और ये 140 नंबर का होता है, जिसमें हमारा ये सामान्य अध्ययन का पेपर है, जो कि ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है, वस्तुनिष्ठ होता है, ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव होता है सामान्य अध्ययन, GS general studies, general studies का पेपर है जो कि ऑब्जेक्टिव होता है, 140 नंबर का है और 140 प्रश्न होते हैं, मतलब एक प्रश्न एक नंबर का है और समय दो घंटे दिए जाते हैं। सामान्य अध्ययन, अगर इसके हम टॉपिक की बात करें तो टॉपिक में क्या-क्या पूछता है, देखिए टॉपिक में पूछता है जनरल साइंस। जनरल साइंस में वही जो हमने टेंथ तक पढ़ी हुई है, किसी भी अच्छी बुक से जनरल साइंस कवर कराई, कवर के कर सकते हैं आप। हमारे ONO Study प्लेटफॉर्म के माध्यम से अलग-अलग टीचर्स भी विज्ञान के विषय को कवर करेंगे। भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय क्षेत्र, राज्य क्षेत्र, अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति, भारतीय कृषि, वाणिज्य एवं व्यापार, जनसंख्या, पर्यावरण एवं नगरीकरण, विश्व का भूगोल तथा भारत का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन कितने हैं हमारे पास, अनुसंधान, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण घटनाक्रम, सामान्य बौद्धिक क्षमता, उधार, उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति, उद्योग, व्यापार, रहन सहन, सामाजिक प्रथा के संबंध में विशिष्ट जानकारी। ठीक है दोस्तों, देखिए ये परीक्षा का जो ये प्री वाला पोर्शन है, परीक्षा जो प्री पहला चरण, इसमें है दो चीजें, जनरल स्टडीज और हिंदी। थोड़ी सी हिंदी पूछी जाएगी। तो हमने जनरल स्टडीज को अभी डिस्कस किया, जनरल स्टडीज को हमने डिस्कस किया कि हमारे 140 प्रश्न पूछे जाएँगे और वो भी 140 नंबर के होंगे। ठीक है, 140 नंबर के पूछे जाएँगे, इसके लिए हमें दो घंटे का समय दिया जाएगा। और इसके टॉपिक के बारे में हमने अभी बात की कि सामान्य विज्ञान, जिसमें हमारा लाइफ साइंस जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी बेसिक स्तर की होगी, वो पूछे जाएँगे। भारत का इतिहास, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित मुद्दे जो भी रहे होंगे अठारह सौ सत्तावन के बाद से, और भारतीय इतिहास में प्राचीन मध्यकालीन इतिहास से थोड़े थोड़े विषय पूछे जाएँगे। और भारत का राज्य क्षेत्र मतलब पॉलिटी, भारत का राज्य क्षेत्र, अर्थव्यवस्था और संस्कृति, भारत के कल्चर के बारे में जान पूछेगा ये एग्जाम हमसे। भारतीय कृषि, वाणिज्य और व्यापार के बारे में, जनसंख्या, पर्यावरण एवं नगरीकरण के बारे में पूछ रहा है ये एग्जाम। विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन के बारे में पूछा जा रहा है इस, इस परीक्षा में। अनुसंधान और जो भी करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स के मुद्दों में जो भी राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और अनुसंधान हो रहे हैं, जो भी खेल के, खेल के बारे में, जो भी खेल में जो प्रोग्रेस हो रही है, अनुसंधान हो रहे हैं, जो भी विज्ञान के क्षेत्र में, अंतरिक्ष के क्षेत्र में, देश विदेश में क्या हो रहा है, कौन से संधि समझौता हो रहा है, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल होंगी। सामान्य बौद्धिक क्षमता, थोड़ी सी रीजनिंग, थोड़ा सा मैथ, ठीक है, क्वेश्चन के बहुत मतलब इसमें ज़्यादातर थोड़ा सा ही रीजनिंग और मैथ आने हैं, लगभग आठ से दस क्वेश्चंस, ठीक है, लेकिन वो आठ से दस क्वेश्चन आपके लिए स्कोरिंग होंगे। सामान्य बौद्धिक क्षमता, और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश का है तो उत्तर प्रदेश पीसीएस की उत्तर प्रदेश आयोग, उत्तर प्रदेश आयोग आपसे ये मांग कर रहा है कि आपको उत्तर प्रदेश के बारे में जानकारी होनी चाहिए, राज्य के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि राज्य में कौन सा उद्योग है, राज्य में कृषि कैसी है, राज्य में व्यापार कैसा है, राज्य की संस्कृति कैसी है, राज्य का इतिहास कैसा है, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए, आयोग आपसे अपेक्षा करता है। ठीक है, तो हमारा ये पहला पोर्शन जो है जीएस का दो घंटे चालीस, दो घंटे का पेपर है, 140 प्रश्न है और 140 नंबर का। तो इन सभी टॉपिक पर भारत का इतिहास में आरंभिक इतिहास, प्रारंभिक इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास, इन तीनों को कवर कराया जा ही रहा है हमारे प्लेटफॉर्म पर। आप देख सकते हैं वीडियो, उसमें रख, अच्छा पढ़ा रहे हैं सर, आप उन्हें कवर कर सकते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, साथ ही साथ भारतीय राजतंत्र, राजतंत्र में पॉलिटी की क्लासेस चली रही हैं हमारे प्लेटफॉर्म पर, साथ ही इकोनॉमी की क्लासेस भी शुरू होने वाली हैं, जिसमें इकोनॉमी की क्लासेस में हमारी कृषि, वाणिज्य, व्यापार, ये सभी कुछ कवर होंगे। जनसंख्या के बारे में एक क्लास हो जाएंगी दोस्तों, वो पर्याप्त होंगी इस पर, इस पेपर के लिए। और साथ ही साथ हम प्रारंभ करने वाले हैं हाल ही मतलब कुछ दिनों में उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश यूपी स्पेशल से जुड़ी हुई क्लास है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे, जानेंगे उत्तर प्रदेश के बारे में कि उत्तर प्रदेश की संस्कृति क्या है, वहाँ की कृषि, व्यापार, उद्योग, रहन सहन, सामाजिक परिप्रेक्ष्य वहाँ के क्या है, ये हम उत्तर प्रदेश स्पेशल की क्लास प्रारंभ करने जा रहे हैं, तो हम ये सारी चीज़ें उसमें जानेंगे। साथ ही साथ करंट अफेयर की क्लास मैं आपके साथ ले रहा हूँ, तो करंट अफेयर के लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हर दिन के जो भी टॉपिक होते हैं वो कवर कराए जाएंगे और एग्जाम के जो प्रश्न होते हैं उन पर खास तौर से फोकस रहेगा। एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न पर, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस पर स्पेशली फोकस रहेगा कि ताकि जो भी पढ़ाया जाए उसमें से ही एग्जाम में पूछा जाए। ठीक है, तो ये हमारा हो गया पहला सेगमेंट, इसका प्री का पहला सेगमेंट वस्तुनिष्ठ प्रश्न। ठीक है, सामान्य अध्ययन का वस्तुनिष्ठ प्रश्न था। ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी कि जीएस का पेपर होगा, ये हमारा पहला सेगमेंट था। अब हमारा दूसरा सेगमेंट जो है वो इसमें हिंदी आती है दोस्तों, भाषा का पेपर है। ठीक है, जिसमें हमें सामान्य ज्ञान, हमारा भाषा का जो होगा सामान्य ज्ञान, सामान्य शब्द का ज्ञान और व्याकरण, व्याकरण के बारे में पूछा जाएगा। ये दूसरा सेगमेंट होता है हमारा, जिसमें हमें हिंदी पूछी जाएगी और ये हिंदी का जो पेपर होगा ये एक घंटे का होगा। ठीक है, जिसमें 60 प्रश्न होंगे और 60 क्वेश्चन होंगे, मतलब 60 क्वेश्चन 60 प्रश्न के, मतलब एक क्वेश्चन एक प्रश्न का होगा, समय एक घंटे दिए गए हैं। तो इसमें देखिए पूछा क्या जाएगा, विलोम क्या है, वाक्य एवं वर्तनी, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि, ठीक है, स्पेलिंग एरर, जो भी वर्तनी लिखते हैं ना हम, उसमें गलतियां होती हैं, वाक्य में क्या गलतियां होंगी ये पूछा जाएगा। अनेक अर्थ शब्दों के लिए एक शब्द, तद्भव तत्सम, विशेष विश्लेषण और पर्यायवाची। ठीक है, ये चीजें पूछी जानी हैं आपसे। इसके साथ ही साथ अगर एक्स्ट्रा टॉपिक को भी कवर कर लिया जाए तो इसमें संधि समास, संधि समास, पर्यायवाची, संधि समास, पर्यायवाची, और थोड़ा सा व्याकरण की बातें करें तो रस रस, छंद, अलंकार। बाकी वाक्य संरचना वाक्य संरचना, शब्द, ये सब इसी में आ जाएंगे, शामिल हो जाएंगे वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि में। तत्समयम तद्भव, विशेषण विशेष, पर्यायवाची। व्याकरण की जो बेसिक चीजें हैं, जहाँ तक वाक्य शब्द, शब्द संरचना, वर्ण, वर्ण हो जाएंगे, वर्ण, शब्द संरचना, वाक्य संरचना, संज्ञा, सर्वनाम, ये सारी चीज़ें आपकी व्याकरण में कवर होंगी। और साथ ही साथ इसमें जो अनेक अर्थों के लिए शब्द, देखिए इसमें स्कोरिंग क्या होते हैं चीज़ें, स्कोरिंग हो गई आपकी पर्यायवाची, संधि समास, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तद्भव तत्सम, ये सारी चीज़ें जो है ना ये आपकी स्कोरिंग है। अगर आप इन्हें कर लेते हैं ना, अच्छे से याद कर लेते हैं, तो ये सेगमेंट आपको काफ़ी नंबर दिला सकता है। मैं तो यहाँ पर ये बताना चाहूँगा कि जो हिंदी का पेपर है इसमें अगर आप थोड़ी सी मेहनत करते हैं तो 60 क्वेश्चन में से आपके लगभग 55 से 60 के बीच सही हो सकते हैं, मतलब या तो पचपन, पचपन के अबव सही हो सकते हैं, ये मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ। मतलब आप इसमें डायरेक्ट 55 नंबर पा सकते हैं, 55 नंबर पा सकते हैं आप हिंदी के सेगमेंट में। थोड़ी सी मान लीजिए गलतियां जी के जी एस में हो जाती हैं, लेकिन हिंदी का सेगमेंट ऐसा है जिसमें आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी अगर आप लगाते हैं और थोड़ी अच्छे से मेहनत कर लेते हैं, थोड़ी सी मेहनत, तो आपके ये 55 नंबर गेन कर सकते हैं आप अच्छे से। तो ठीक है दोस्तों, आपको ये चीज़ें अब समझ में आ गई होंगी। हमारा ये सिलेबस का जो पार्ट था वो पार्ट वन था, जो आपके समझ में आ गया होगा कि हमारा जो आर ओ आर ओ का एग्ज़ाम है दो भाग में है, पहला है जीएस, दूसरा है हिंदी, जिसमें से आपको दोनों पर अच्छे से मेहनत करनी है। जीएस के जो पोर्शन है उन्हें मैंने आपसे डिस्कस कर दिया कि 140 नंबर के होने हैं और दो घंटे का समय है। जीएस के सब विभिन्न मुद्दों को हमारे प्लेटफॉर्म पर कवर कराया जा रहा है। हिंदी की भी क्लासेस जल्द ही प्रारंभ हो जाएंगी, ठीक है। तो हिंदी में विलोम शब्द, विलोम व्याकरण से संबंधित शब्द, समान शब्द ज्ञान और व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इन दोनों को मिला करके आपका कट ऑफ तय होगा। इन दोनों को मिलाकर आप प्रारंभिक परीक्षा पास करते हैं, पास करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो प्रारंभिक परीक्षा पास करने के बाद आपका इसमें मुख्य परीक्षा, फिर दूसरा इसका आता है मुख्य परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा आप इसमें पास करेंगे, उसके बाद होगी मुख्य परीक्षा। मुख्य परीक्षा जो दोस्तों है वो दो, मतलब वो ना वस्तुनिष्ठ होती है, वो भी ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, जिसमें बहुत कुछ नहीं पूछा जाता है। सामान्य हिंदी एवं देखिए सामान्य अध्ययन पूछा जाएगा, वस्तुनिष्ठ होगा 120 नंबर का, वस्तुनिष्ठ होगा।
वस्तुनिष्ठ का मतलब ऑब्जेक्टिव, सामान्य अध्ययन होता है मुख्य परीक्षा में, जिसमें समय दो घंटे का होगा और ऑब्जेक्टिव दिया जाएगा जीएस का, ठीक है। जीएस में वही टॉपिक होंगे जो हमने पहले देखे हैं 120 नंबर के, और साथ ही साथ इसमें एक मेन चीज होगी जो आपका सिलेक्शन तय करेगी, सामान्य हिंदी एवं आलेखन। ये रिटर्न होगा दोस्तों, ये आप ध्यान रखिएगा, ये रिटर्न होगा। और रिटर्न में क्या होगा, सब्जेक्टिव होगा, ठीक है। आप इसे सब्जेक्टिव तरीके से लिखेंगे और इसे सब्जेक्टिव में पूछा क्या जाएगा, सबसे पहला टॉपिक होगा अपठित गद्यांश और पद्यांश, ठीक है। पहला नंबर गद्यांश और पद्यांश, ठीक है, अपठित, अपठित गद्यांश और पद्यांश होंगे, जिसमें कुछ क्वेश्चंस होंगे आपको पैसेज के आधार पर सॉल्व करने होंगे। दूसरे नंबर पर सरकारी पत्र का सारणी रूप में सार लेखन, आपको लेटर लिखने के लिए दिया जाएगा, पत्र लेखन के लिए दिया जाएगा, कोई टॉपिक दे देगा उस पर आपको पत्र लिखना होगा, ये पूछ सक, ये पूछा जाएगा। साथ ही पत्राचार पूछा जाएगा। पत्राचार देखिए बताया हुआ है किसे किससे पत्राचार के बारे में पूछा जाएगा, शासकीय अर्धशासकीय पत्र कैसे लिखा जाए, कार्यालय आदेश ज्ञाप और परिपत्र कैसे लिखा जाए, विज्ञप्ति कैसे दी जाए, टिप्पणी एवं प्रतिवेदक अनुस्मारक कैसे लिखा जाए। तो ये तीन चीजें यहाँ से आपसे पूछ, पूछा है, इतने से, इतने में से पूछेगा ये। टेबुलर फॉर्म में आपको दिखा सारणी रूप में पत्र लेखन, साथ ही साथ पत्राचार करना होगा कि किसी आपको ऑफिस, एक ऑफिस और दूसरे ऑफिस में पत्र भेजना है तो कैसे आप भेजेंगे। इसीलिए ये पूछ रहा है कि आपका जो काम होगा समीक्षा अधिकारी का, आप समीक्षा कैसे करेंगे, आपको भाई लिख करके भेजना है ना, एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस आपको पत्राचार करना होगा तो आप कैसे करेंगे। तो इसके माध्यम से आप इसीलिए ये एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। शासकीय अर्धशासकीय पत्र, कार्यालय आदेश ज्ञाप, आदेश ज्ञाप परिपत्र, विज्ञप्ति टिप्पणी एवं प्रतिवेदन अनुस्मारक, ठीक। साथ ही साथ इसमें आपको ट्रांसलेशन भी पूछा जाता है, शब्दावलियां आती हैं, जैसे कुछ शब्दावली हो जाएगी कि ये क्या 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 बोलते हैं, अभियुक्त, अभियोजन, एक्यूज्ड अंग्रेजी में दे देगा, एक्यूज्ड दे देगा या हिंदी में दे देगा अभियुक्त, ठीक है। और फिर दोषी, कल्प्रिट लिख कर दे देगा, कहेगा कि इसका मतलब क्या है, और ऑप्शन दे देगा तो आपको दोषी। तो अंग्रेजी से हिंदी, हिंदी से अंग्रेजी, ये दोनों पूछे जाएंगे, पांच पांच शब्दों में आपको रहेंगे, लिखने के लिए दे दिया जाएगा, हिंदी से अंग्रेजी और इंग्लिश से हिंदी बनाने के लिए। साथ ही साथ मुहावरे और लोकोक्तियां, जैसे अंधों में काना राजा, ऐसे मुहावरे दे दिया और उसका कह दिया कि जैसे आप बचपन में वाक्य प्रयोग नहीं करते थे तो वैसा ही है सेम, ये लगभग लगभग वैसा ही सेम है, केवल पांच पूछे जाएंगे, दस अंक के होंगे ये। और जो ये अंग्रेजी से हिंदी पूछे जाएंगे, पांच शब्द बनाने होंगे दस अंक के, हिंदी से अंग्रेजी पांच शब्द दस अंक के शामिल होंगे, ठीक है दोस्तों। अब इसके खंड दो पर हम बात करते हैं। खंड दो पर होगा सामान्य ज्ञान, सामान्य शब्द ज्ञान एवं व्याकरण वस्तुनिष्ठ होगा, ठीक।
सामान्य शब्द ज्ञान खंड दो है इसमें, तो इसमें आधा घंटा जो होगा, आधा घंटा का समय दिया जाएगा, जिसमें विलोम, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तद्भव तत्सम, विशेषण विशेष पूछे जाएंगे, ठीक। और साथ ही साथ हिंदी का निबंध आएगा, 120 नंबर का होगा ये। ये तीन घंटे होंगे इसमें, तीन घंटे के अंतर्गत तीन प्रश्न होंगे। प्रत्येक प्रश्न का एक एक शीर्षक का ख गा घ का चयन करते हुए कुल तीन निबंध लिखने होंगे हमें। तो साहित्य और संस्कृत, सामाजिक क्षेत्र, राजनीतिक क्षेत्र पर निबंध पूछे जाएंगे। एक टॉपिक, इनमें से एक टॉपिक पर आपको निबंध लिखना है, 600 शब्दों का, 40 नंबर का निबंध होगा। और इसके साथ ही साथ फिर अगला टॉपिक जो होगा, विज्ञान, पर्यावरण, प्रौद्योगिकी, आर्थिकी क्षेत्र, कृषि एवं व्यापार क्षेत्र, इसकी शब्द सीमा छह छह सौ शब्द इसके भी हैं। और तीसरा टॉपिक है राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम, प्राकृतिक आपदाएं, भूस्खलन, चक्रवात, भूकंप और राष्ट्रीय विकास की योजनाएं। इनमें से भी एक टॉपिक आपको सेलेक्ट करने हैं। इसका मतलब आपको कुल तीन निबंध लिखने होंगे, ठीक है दोस्तों, तीन निबंध लिखने होंगे। हर एक सेगमेंट से एक एक निबंध आपको लेना है और हर निबंध छह छह सौ शब्द का होगा, चालीस चालीस नंबर का, ठीक है। हो गया, समझ में आ गया दोस्तों? उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। ये वस्तुनिष्ठ सब्जेक्टिव होगा। जो ये पेपर टू का डिस्कशन हमने किया, पेपर वन का भी हमने यहाँ पर कर लिया, पेपर टू मतलब प्रीलिम्स और मेंस का हमने डिस्कशन कर लिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक। प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा का डिस्कशन। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सिलेबस समझ में आया होगा दोस्तों, आपको ये सिलेबस समझ में आ गया होगा। तो और इन सभी सिलेबस के जो भी टॉपिक हैं वो सभी हमारे ONO Study प्लेटफॉर्म के चैनल के माध्यम से हम आपको पूरी तरह से समझाने की कोशिश करेंगे कि आप इन सभी टॉपिक्स को कवर कर सकें, आप इन सभी टॉपिक को कवर कर सकें और एग्जाम में अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकें। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपसे चाहूँगा कि आप हमारे साथ बने रहें, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि हम आपको इस परीक्षा से संबंधित तैयारी को आपकी पूरा करा सकें, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सिलेबस समझ में आ गया होगा। अब इस हम मिलते हैं फिर, फिर कभी फिर किसी क्लास में हम अपनी अगली परीक्षा के सिलेबस को डिस्कस करेंगे, जिससे हम उस परीक्षा के पैटर्न को जान पाएँ, समझ पाएँ। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल की क्लासेस को देखते रहिए, जिससे आपकी ये सारे टॉपिक कवर होते रहें। और मैं क्लास ख़त्म करने से पहले एक चीज़ ये कहूँगा कि आप चैनल के माध्यम से किसी भी एक जीके की बुक से, जीके की बुक के माध्यम से इन टॉपिक को छोटे-छोटे, जो छोटे-छोटे टॉपिक है ना, सामान्य विज्ञान, राष्ट्रीय आंदोलन, इन्हें याद करते रहिए। इससे आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी किसी मतलब एग्जाम को क्रैक करने में। साथ ही साथ हमारे चैनल पे जो करंट अफेयर की क्लासेस होती हैं उसे हर दिन डेली आप देखिए, डेली देखेंगे ना तो आपको करंट अफेयर के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा आखिरी समय में। और साथ ही साथ आप दिन का एक आधा घंटा, एक घंटा आपके पास जितना, एक घंटा मिनिमम न्यूनतम एक घंटा आप हिंदी के लिए दीजिए। आप हिंदी के लिए एक घंटा देंगे ना तो ये आखिरी समय में आपको बर्डन नहीं पड़ेगा। लोग क्या करते हैं ना, हिंदी की तैयारी लेट में करते हैं तो उसके लिए उनके ऊपर बहुत ही दिक्कत हो जाती है। तो आप हिंदी के लिए एक घंटा दीजिए, तो जिससे आपका ये हिंदी का जो पोर्शन है वो कवर होता रहे धीरे धीरे। जैसे आप एक दिन में विलोम पढ़ रहे हैं, फिर उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं अगले दिन, फिर अगले दिन ऐसे वाक्य शुद्ध वर्तनी पढ़ रहे हैं, फिर उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो ये आपको ऐसे ही करके ना धीरे धीरे ये आपका कंप्लीट हो जाएगा और आपको पता ही नहीं चलेगा। जैसे छोटी छोटी चीज़ों से मिलकर के एक बड़ी छोटे छोटे आप लक्ष्य को प्राप्त करते चलिए और एक दिन आप बड़े लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। हमारा सिलेबस डिस्कशन आज का पूरा हुआ। तो धन्यवाद दोस्तों मेरे साथ बने रहने के लिए।